हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को पुजारा ड्रीम लाइफ पर ज्वाइन करने के बाद Pin purchase कंपनी के पेमेंट गेटवे से आप लोग किस तरह से कर सकते हो, आज की इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूं। और इस वीडियो पे मैं आप लोगों को दो तरीके से Pin बाय करने का ऑप्शन बताने वाला हूं। तो दो तरीके से आप लोग डायरेक्ट कंपनी से Pin खरीद सकते हैं या परचेस कर सकते हैं। और साथ में अगर आपने अभी तक पुजारा ड्रीम लाइफ का फुल प्लान नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो उस वीडियो को भी आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। और साथ में पुजारा ड्रीम लाइफ से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर है, तो उन वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको पुजारा ड्रीम लाइफ पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ ऊपर लेफ्ट कॉर्नर साइड थ्री लाइन दिखेगा, तो थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में ऑप्शन दिखेगा एक Pin रिक्वेस्ट का, तो Pin रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको Pin रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर Pin रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर Pin रिक्वेस्ट फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो है पैकेज नेम शो कर रहा है, सबसे पहले देख सकते हैं ऊपर, तो पैकेज नेम को आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर एक्टिवेशन पैकेज ट्वेंटी फाइव रुपीज़ वाला ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ एक्टिवेशन पैकेज पच्चीस वाला जो ऑप्शन है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कितना Pin आप लेना चाहते हैं तो नंबर ऑफ Pin पर आपको डाल लेना है। तो नंबर ऑफ Pin पर मैं यहाँ पर दो Pin लेना चाहता हूँ एग्जांपल के लिए, तो दो Pin डाल देता हूँ। और दो Pin डालने का यहाँ पर आप देख सकते हैं अमाउंट जो है बावन रुपये लगने वाला है। दो रुपये एक्स्ट्रा इसलिए लग रहा है क्योंकि हम लोग कंपनी के पेमेंट गेटवे का यूज कर रहे हैं, तो डायरेक्ट जो है कंपनी के पेमेंट गेटवे से पेमेंट करने के लिए यहाँ पर आपको दो रुपये एक्स्ट्रा लगेगा। अगर आप दो Pin ले रहे हैं या एक Pin ले रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर एक Pin लेंगे आप तो सत्ताईस रुपये शो करेगा। अगर अगर आप दस Pin लेंगे तो यहाँ दो सौ बावन शो करेगा। मतलब कि आप जितना भी Pin लेना चाहते हैं वन टाइम वो ले सकते हैं, आपको दो रुपये एक्स्ट्रा फीस यहाँ पर देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग पेमेंट मोड आपको यहाँ पर देख सकते हो कि पेमेंट मोड का जो ऑप्शन है ऑनलाइन पेमेंट मोड है यहाँ पर, तो इस पेमेंट मोड पे आप क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन पेमेंट मोड पर ये अभी है ऑप्शन सेलेक्ट। आप यहाँ पर यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो, जो मैं वीडियो के आगे मैं आपको बताऊंगा। तो अभी हम लोग कंपनी के पेमेंट गेटवे से डायरेक्ट पेमेंट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट वाला जो ऑप्शन है इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हमको दो रुपये एक्स्ट्रा लगने वाले हैं दस Pin के, तो यहाँ पर दो सौ बावन रुपये हमको पेड करना है, पेमेंट करना है। उसके बाद नीचे आप लोग यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा विदाउट प्रोडक्ट और विद प्रोडक्ट, तो आपको विदाउट प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक रहने देना है और सेव पर आपको क्लिक करना है। सेव पर आप जैसे क्लिक करेंगे आर you sure का ऑप्शन आएगा, आपको यस पे क्लिक कर देना है। यस पे आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंपनी का पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप लोग भीम यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं पहले ऑप्शन से, या तो आप credit card, debit card, net banking, wallet के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो है यूपीआई से पेमेंट करने वाले हैं, तो यहाँ पर भीम यूपीआई वाले जो ऑप्शन दिख रहा है फर्स्ट वाला, इस पर आपको सेलेक्ट करना है। जैसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर जो इस भी एप्लीकेशन आप यूज करते हैं, मतलब कि गूगल पे, पेटीएम, फ़ोनपे, भीम यूपीआई, तो जो भी आप यूज करते हैं, जो भी एप्लीकेशन आप पेमेंट करने के लिए यूज करते हैं उसको डायरेक्ट आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप पेटीएम से पेमेंट करना चाहते हैं तो पेटीएम को सेलेक्ट करोगे, तो जैसे आप पेटीएम को सेलेक्ट करोगे तो ये पेटीएम पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद आपको वहाँ पर जितना भी Pin आप लेना चाहते हैं तो उस अमाउंट को पेड कर देना है, पेमेंट कर देना है। पेमेंट करेंगे जैसे आप लोग तो पेड सक्सेसफुली का आपको मैसेज देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद पेमेंट जो है आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद जो है आपको Pin आपके आईडी पर आपको मिल जाएगा। Pin आपको कहाँ दिखेगा और Pin आपको कहाँ पर मिलेगा वो मैं आपको वीडियो के आगे में बताऊंगा। तो मैंने आप लोगों को पहले तरीका बता दिया है कि कंपनी के पेमेंट गेटवे से आप लोग पेमेंट करके किस तरह से Pin purchase कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को दूसरा तरीका बताता हूं। तो दूसरा तरीका भी सेम है। आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर Pin रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद फिर से Pin रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और फिर से वही पेज ओपन हो जाएगा। तो पैकेज नेम पर आपको सेम टू सेम आपको सेलेक्ट करना है, एक्टिवेशन पैकेज 25 वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद नंबर ऑफ Pin, आप कितना Pin लेना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं 2 Pin लेना चाहता हूँ। 2 Pin का मैं यहाँ पर सेट किया जैसे, तो यहाँ पर अमाउंट बावन रुपये दिखा रहा है, लेकिन अब आपको बावन रुपये नहीं लगेगा क्योंकि हम लोग यहाँ पर पेमेंट गेटवे से पेमेंट नहीं करेंगे, हम लोग यूपीआई से पेमेंट करेंगे। तो पेमेंट मोड का जो ऑप्शन दिख रहा है आप लोगों को, तो पेमेंट मोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यूपीआई सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देख सकते हैं यूपीआई का एक ऑप्शन दिख रहा है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर रिसिप्ट का ऑप्शन दिख रहा है तो और अपलोड प्रूफ का ऑप्शन दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर और अपलोड वाले ऑप्शन पर आपको क्या करना है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को इसको फिलअप करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले कंपनी को पेमेंट करना है। जितना भी Pin आप लेना चाहते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर 2 Pin लेना चाहता हूँ तो 2 Pin का यहाँ पर देखिए अमाउंट में अब पचास रुपये दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर यूपीआई सेलेक्ट कर दिया है। तो कंपनी का पेमेंट गेटवे हम यूज नहीं करेंगे, अब हम यूपीआई से पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पर पचास रुपये शो कर रहा है 2 Pin का। तो मैंने यहाँ पर देख सकते हैं ऑलरेडी पेमेंट कर दिया है। तो यहाँ पर जो है ये जो बैंक डिटेल्स यहाँ पर दिखाया जा रहा है, इसी बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड पर आपको जितना भी आप Pin लेना चाहते हैं उसके हिसाब से पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है पचास रुपये पेमेंट कर दिया है। पुजारा ड्रीम लाइफ पर यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर रेफरेंस नंबर शो कर रहा है, एक देख सकते हैं यहाँ पर। तो रेफरेंस नंबर के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यूपीआई रेफरेंस नंबर यहाँ पर शो कर रहा है। अगर आप गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम कोई भी एप्लीकेशन से पेमेंट कर रहे हैं तो वहाँ पर यूपीआई रेफरेंस नंबर शो करेगा और उसके बगल पे कॉपी का ऑप्शन शो करेगा। तो आपको कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये जो यूपीआई रेफरेंस नंबर है ये कॉपी हो जाएगा और जो ये पेमेंट आपने किया है कंपनी को, इसका एक स्क्रीनशॉट भी आपको ले लेना है। तो स्क्रीनशॉट ले लेने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद जो आपने कॉपी किया था यूपीआई रेफरेंस नंबर को, उसको रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर पेस्ट कर देना है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है यूपीआई रेफरेंस नंबर को। उसके बाद अपलोड प्रूफ पर जो स्क्रीनशॉट को आपने पेमेंट कर लिया है उसको यहाँ से चूज़ ए फाइल वाला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है इसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर फाइल आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ से जो भी आपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट लिया है उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर विदाउट प्रोडक्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, इसी पर आपको सेलेक्ट रहने देना है और सेव पर आपको क्लिक करना है। तो सेव पर आप जैसे क्लिक करेंगे आर you sure का ऑप्शन आएगा, आपको येस पे क्लिक कर देना है। येस पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ success pin request done successfully का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको मोर अपडेट और क्लोज का ऑप्शन आएगा, आप क्लोज पे क्लिक कर दीजिएगा।
क्लोज पे क्लिक करने के बाद अब आपको अपने डैशबोर्ड पे आ जाना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद अब आपने जो भी Pin purchase किया है या जिस भी तरीके से Pin खरीदा है उन Pin को देखने के लिए अब आपको क्या करना है, Pin रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन आपको शो कर रहा है उसके जस्ट नीचे Pin मॉड्यूल का एक ऑप्शन शो कर रहा है, तो Pin मॉड्यूल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद Pin रिपोर्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो Pin रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। Pin रिपोर्ट पे जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप लोग नीचे देख सकते हैं एंट्री डेट का ऑप्शन जो दिख रहा है, तो किस तारीख को आपने Pin परचेस किया है वो शो करेगा। उसके बाद साइड स्लाइड करेंगे तो आप लोग यहाँ पर पैकेज नेम शो करेगा और उसके बाद यहाँ पर Pin शो करेगा। जो भी आपने Pin जो शेयर करना है आपको अपने डाउनलाइन के साथ, तो वो Pin शो करेगा। उसके बाद वो जो भी Pin आपने शेयर किया है वो Pin सामने वाले ने यूज किया है कि नहीं किया है वो आप लोग यहाँ पर एक्टिव वाले ऑप्शन पर देख सकते हो। अगर यूज्ड लिखा है मतलब कि सामने वाले ने यूज कर लिया है। अगर ज्वाइन नाउ दिखाई दे रहा है तो मतलब कि Pin यूज्ड नहीं हुआ है। तो इस तरह से आप लोग जो है Pin परचेस कर सकते हो। अगर आप लोगों को Pin किसी को देना है तो Pin कैसे देना है, यहाँ पर देख सकते हैं कि ये Pin एग्जांपल के लिए मुझे देना है, तो इसको मैं यहाँ से ऐसे करके कॉपी करूँगा। कॉपी करने के बाद सेलेक्ट करने के बाद कॉपी कर लूँगा यहाँ से, और जहाँ पर भी मैं शेयर करना चाहता हूँ मतलब कि व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पर, तो जहाँ पर भी जिसको ज्वाइनिंग करवाना चाहता हूँ मैं उसको Pin सेंड कर दूँगा। तो Pin सेंड जैसा मैं करूँगा तो अगला जो है वो Pin डालेगा और Pin डालकर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेगा, अपनी आईडी को एक्टिवेट करेगा। तो इस तरह से जो है आप लोग पुजारा ड्रीम लाइफ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को कि अब समझ आ चुका होगा कि पुजारा ड्रीम लाइफ पर आप लोग किन किन तरीकों से Pin परचेस कर सकते हो और उन Pin का कैसे किन किन तरीकों से यूज कर सकते हो। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और भी पुजारा ड्रीम लाइफ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।